हैं, आपने बेल आइकन नहीं प्रेस किया तो अभी कर दीजिए आप, यहाँ पे देखिए लाल बटन है, ताकि आपको नई वीडियो की सूचना भी मिलती रहे और अच्छे अच्छे स्टॉक के बारे में जानकारी मिलती रहे। दोस्तों पहले मैं आपको शुरुआत करूंगा रिटर्न के बारे में। जो कंपनी के बारे में बात करें, ब्लैक रोज़ इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड एक टेक्सटाइल और केमिकल से रिलेटेड कंपनी है। और इस कंपनी में अगर आपने एक लाख रुपए लगाए होते बारह महीने पहले तो आपको बयालीस परसेंट के आसपास का रिटर्न मिल रहा है, यानी आपके एक लाख रुपए बन चुके हैं एक लाख बयालीस हज़ार रुपये। वहीं पर अगर छत्तीस महीने पहले यानी तीन साल पहले आपने पैसे लगाए तो आपको दो सौ अड़तालीस परसेंट यानी ढाई सौ के आसपास का रिटर्न है और आपका रुपया एक लाख बन चुका है तीन लाख अड़तालीस हज़ार, जो कि ज़बरदस्त है। और यहीं पे अगर सिक्सटी मंथ्स यानी पाँच साल पहले आपने पैसे लगाए हैं तो दस सौ सत्रह परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं आपको इस कंपनी में और आपका पैसा बन चुका है ग्यारह लाख सत्रह हज़ार एक सौ सैंतालीस रुपये, ज़बरदस्त दस गुना हो चुका है। आइए कंपनी के और कुछ फंडामेंटल्स आगे जब देखते हैं किस भाव पे ट्रेड हो रहा है। ब्लैक रोज इंडस्ट्रीज लिमिटेड सिक्सटी फाइव यानी पैंसठ रुपये अस्सी पैसे के भाव पे ट्रेड हो रहा था परसों यानी फ्राइडे को। आज है पंद्रह जून, संडे, मार्केट बंद है पंद्रह जून दो हज़ार उन्नीस। और 52 वीक लो था सैंतीस रुपये, हाई बनाया था सिक्सटी नाइन। और मार्केट कैपिटल इसकी तीन सौ पैंतीस करोड़ यानी कि एक micro cap company है और फेस वैल्यू है एक की। छः महीने पहले जिन्होंने पैसे लगाए थे उनको भी सैंतीस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, ज़बरदस्त। और पी रेशियो है ट्वेंटी फोर, ई पी एस है, अर्निंग पर शेयर है two point seven two, price to book है six point nine four, delivery है इसकी सिक्सटी सिक्स परसेंट के आसपास, ज़बरदस्त। और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। फाइनेंशियल में अगर हम आते हैं इनके देखते हैं यहाँ पे मार्च अठारह से मार्च उन्नीस में अगर हम quarter sorry year on year देखते हैं तो जहाँ मार्च अठारह में थी इक्यावन करोड़ के आसपास की, वही मार्च उन्नीस में हो गई पचपन यानी कि सात दशमलव सात नौ परसेंट की अपसाइड है। नेट प्रॉफिट में वही जहाँ तीन करोड़ के आसपास के साढ़े तीन करोड़ के आसपास थी मार्च अठारह में, वही हो गई चार साढ़े चार करोड़ के आसपास, छब्बीस परसेंट के अपसाइड है। लेकिन मार्जिन में यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट है ज़ीरो पॉइंट नाइन टू परसेंट। तो नेट प्रॉफिट ज़बरदस्त है। और अगर हम क्वार्टरली देखते हैं दिसंबर अठारह से मार्च उन्नीस में अगर हम कंपेयर करें तो नेट सेल्स में यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट है, क्योंकि दिसंबर अठारह में थी उनसठ करोड़ के आसपास और मार्च उन्नीस में हो गई पचपन करोड़ के आसपास, तो थोड़ी सी घट गई है। लेकिन नेट प्रॉफिट में अभी भी देखिए यहाँ पे तेईस परसेंट की अपसाइड है और मार्जिन में भी यहाँ दो सवा दो परसेंट की अपसाइड है, जो कि ज़बरदस्त रिजल्ट्स हैं। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिए प्रमोटर्स के पास जो है पचहत्तर परसेंट के आसपास है, कोई भी म्यूचुअल फंड कंपनी नहीं है इसमें। एफ आई एस एक है जिसकी बहुत कम होल्डिंग है ज़ीरो पॉइंट टू सेवन परसेंट के आसपास, बाकी इंडिविजुअल्स हैं और प्रमोटर्स हैं। कंपनी जो इसका टॉप डिवीज़न है, सेगमेंट है केमिकल्स, टेक्सटाइल, रिन्यूएबल एनर्जी। और डिविडेंड पेइंग स्टॉक पंद्रह पैसे पर शेयर के हिसाब से लास्ट ईयर डिविडेंड दिया था। तो पहले हम जान लेते हैं वेबसाइट पर चल के कि कंपनी करती क्या है, किस प्रकार के प्रोडक्ट से बनाती है। <clears throat> Black Rose Industry Limited was established in 1990 as Asia Fab Limited, इस नाम से एस्टैब्लिश हुई थी। A textile manufacturing company. Now Black Rose consist of three main divisions: chemicals, acrylamide and textiles. The chemical division is engaged in the import, distribution and export of wide range of specialty and performance chemicals. The acrylamide division operates India's first and only acrylamide manufacturing plant. The textile division manufactures fabrics and made-ups for industrial applications. The company also has a fully owned subsidiary, मतलब काम कर रही है, फुल्ली वर्किंग कर रही है, fully owned subsidiary in Japan. Japan में इनकी सब्सिडरी कंपनी है B R chemicals company limited के नाम से इन जापान। तो बढ़िया। और चलिए हम प्रोडक्ट्स में भी नज़र मार लेते हैं। अगर हम स्पेशलिटी केमिकल्स में चलते हैं तो यहाँ पे इतने सारे प्रोडक्ट्स की इनकी लिस्ट है जो कि भिन्न भिन्न इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होती है, प्रोडक्ट्स में यूज़ होती हैं केमिकल्स, चाहे वो फार्मास्यूटिकल्स हो, चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हों, चाहे वो डाइज़ की हों, चाहे जीन्स में रंगाई की हो टेक्सटाइल में, चाहे वो टायर्स केमिकल्स के लिए बनते हैं, तो ये सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं। तो आप समझ गए होंगे दोस्तों। अब इसमें कंपनी में कर्जा अगर हम बैलेंस शीट पे देखते हैं तो 25 करोड़ के आसपास इनका डेट दिखा रहा है, जो कि ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं है। और इस स्टॉक में या इस कंपनी में क्या करना चाहिए, क्या हमें इसके शेयर्स लेने चाहिए? अगर मेरा मत माने तो अगर माई ओपिनियन, पहले चलिए हम 10 सालों के भी रिटर्न दिखा देते हैं आपको। 10 सालों में आपको मिल रहे हैं 3000% के आसपास का रिटर्न, यानी आप 5 साल का तो मैं बता ही दिया था, और 10 साल पहले भी अगर किसी ने लगाया होता 1 लाख तो उसको 31 लाख 40 के आसपास उसके रुपए हो चुके थे। तो रिटर्न वाइज तो बहुत ज़बरदस्त है। और केमिकल की बहुत सारी कंपनियां हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और ये भी उनमें से एक है जो अपनी इंडस्ट्री में 38वें नंबर पर, जैसे कि हमने अभी चार्ट में देखा था। तो इस प्रकार से हमें इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, क्या बाइंग बनती है? थोड़ा सा अभी जैसे कि हम देख रहे हैं यहाँ पे रिजल्ट्स आने के बाद, अभी जो 20 मई के आसपास इसका भाव था 43 रुपये और अभी भाग चुका है काफ़ी, ये आज पहुंच चुका है 65 रुपये के आसपास। तो सडनली इतनी अपसाइड गया है, तो मुझे लगता है अभी थोड़ी सी micro cap company है और इसमें गिरावट भी आ सकती है।
तो और अगर नीचे के लेवल पे मिलता है तो कुछ थोड़े से स्टॉक्स अपना, मान लीजिए हमारा सौ रुपये का टारगेट है कि हमें इन्वेस्ट करना मार्केट में, तो दस बीस रुपये का आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इस केमिकल की इंडस्ट्री में। और रिटर्न्स काफ़ी अच्छे थे, प्रोडक्ट्स भी अच्छे हैं और इंडिया में भी है और जापान में भी इनकी फैक्ट्रीज़ हैं। तो इस प्रकार से आने वाले समय में नज़र बनाए रखिए आप और थोड़ा-थोड़ा रिटर्न अगर आपको मिलता है तो आप लेते रहिए। पूरा पैसा कहीं भी डालने किसी स्टॉक में सलाह नहीं देता। केमिकल की और भी अच्छी ज़बरदस्त कंपनी है, चाहे अतुल हो, चाहे आरती हो, चाहे अभी मैंने दीपक नाइट्रेट भी बताया था। तो काफ़ी अभी डाउन साइड चल रही हैं। तो देखिएगा आप अपनी समझबूझ के साथ और फाइनेंशियल एडवाइजर से मशवरा कीजिए कि हमें ऐसे स्टॉक्स में क्या करना चाहिए। तो मेरे एक मित्र ने पूछा था, सब्सक्राइबर फ्रेंड्स ने, कि सर हमें ब्लैक रोज़ इंडस्ट्री के बारे में बताइए। तो फ्रेंड्स यही मेरी राय है। Thank you for watching this video.